हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। तो सुबह का टाइम है और मैं आ गई थी नाश्ता बनाने के लिए। तो चाय हमने पी ली थी जब निखिल स्कूल गया था, उसी समय मैंने चाय बना ली थी अपने लिए भी और उनके लिए भी। तो चाय पी ली थी, फिर मैं थोड़ा लेट आई हूँ नाश्ता बनाने के लिए। नौ साढ़े नौ बजे का टाइम हो रहा था, शायद ध्यान नहीं है, लेकिन बस मैं आइडिया लगा रही हूँ, यही टाइम था। तो मैं आ गई थी नाश्ता बनाने के लिए और नाश्ते में आज ज़्यादा कुछ नहीं है, बंद और साथ में चाय है। और तो बंद को मैं मक्खन के साथ गर्म कर रही हूँ। ऐसे में ना गर्म करके मुझे बहुत ही टेस्टी लगते हैं बंद। वैसे मुझे मक्खन बिल्कुल भी पसंद नहीं है, लेकिन अगर ब्रेड और बंद के साथ खाओ ना तो बहुत टेस्टी लगते हैं। वो भी गर्म करके ऐसे कोई मक्खन लेता है तो मुझे वो ज़्यादा पसंद नहीं है। तो मेरा और पारिशी का नाश्ता बन रहा था, वो मना कर रहे थे नाश्ता करने के लिए, वो कह रहे थे मेरा मन नहीं है। तो फिर मैंने अपने लिए और पारिशी के लिए बंद गरम कर लिए थे और इसको ना मैंने थोड़ा जला दिया था, ऐसे मुझे अच्छे लगते हैं तो मैंने दोनों ही पीस जला दिए थे। मैंने सोचा पारिशी भी खा लेगी, लेकिन उसने बाद में मना किया था कि मम्मी जले हुए मुझे नहीं खाने, क्योंकि मुझे ना अच्छे लगते हैं करारे करारे से। तो मेरे से जल भी गए थे थोड़ा, मैं उसमें लग गई थी काम में तो ये थोड़ा जल गए थे, पर फिर भी मुझे तो बहुत अच्छे लगे। तो उसके लिए मैंने गरम कर दिए थे, फिर मैं अपने लिए गरम कर रही थी। तो यहाँ मैंने गैस बंद कर दी है। तो जब तक चाय निकालूँगी तब तक मैंने तवे पे ही रख दिए थे ताकि ये गरम रहे। तो यहाँ मैं अपने लिए और उनके लिए चाय निकाल रही हूँ। पारिशी ने चाय नहीं पी थी। साथ में यहाँ मैंने बंद भी गरम कर दिए थे। तो यहाँ मैंने नाश्ता निकाल दिया है और मैं इनको बुला रही थी, आ जाओ चाय पी लो, नाश्ता कर लो। तो दीक्षु भागी भागी आ गई थी और मैं दीक्षु को पूछ रही थी, बेटू गुड मॉर्निंग बोलो। तो फिर वो पारिशी के पैर छूने लग गई थी। जब उसे बोलते हैं ना, जय करो, गुड मॉर्निंग बोलो तो फिर वो तुरंत पैर छूती है। कभी कभार जब उसका मन होता है, वैसे नहीं, जल्दी से झुकती नहीं है। अपने पापा के पैर तो छूती रहती है। जब भी पापा बाहर से आते हैं, जाते हैं, तब पैर छू लेती है। तो नाश्ता करने के बाद फिर मैं निकल गई थी बाहर, सोच रही थी मशीन लगा दूँ, पर ऐसे ही हो रहा था मौसम मतलब बादल लगे हुए थे, धूप का भी था, निकलने वाली थी धूप भी, और टाइम यहाँ पर ग्यारह बज रहे थे। तो फिर मैं अंदर आ गई, थोड़ी देर मैं बैठी रही, उसके बाद नहाई, सारा काम किया। फिर ऐसे ही होता है आजकल ठंड में, जब मन करे तब काम करो, कोई टाइमिंग नहीं है। उसके बाद मैं इनको पूछ रही थी बिस्तर में बैठ के कैसा लग रहा है, ये करे बहुत अच्छा लग रहा है, बाहर निकलने का मन नहीं कर रहा। तो उसके बाद मैं मिल रही हूँ सीधा आपको शाम को, और यहाँ मैं शाम की चाय बनाने आ गई थी, तो सोचा कुछ बना लेते हैं चाय के साथ के लिए। तो दो दाने मैंने प्याज के लिए है और कट कर लिए हैं, और आलू उबाल लिए थे मैंने, ये बेसन ले लिया है, तो इसमें मैं डाल दूँगी जो मसाले हैं, इसमें मिक्स मसाला डाल दिया है, लाल मिर्ची डाल दिया है और साथ में हल्दी डाल दी है और अजवाइन डाल दी है, मतलब लाल मिर्च पाउडर डाला है मैंने। उसके बाद मैं इसका घोल बनाऊंगी। और काफ़ी टाइम बाद मैं पकोड़े बना रही हूँ आलू और प्याज के, मतलब ऐसे बारीक करके काफ़ी टाइम बाद मैंने बहुत टाइम बाद बनाए, क्योंकि सर्दी भी दो महीने निकल गए नवंबर दिसंबर, लेकिन मैंने नहीं बनाए थे। तो सोचा आज कुछ बना लेते हैं, और ये भी घर पर ही थे, और जब एक घर पे रहते हैं तो फिर अच्छा लगता है बनाना भी। तो मैंने जो आलू की स्टफिंग थी उसको अच्छे से मिक्स कर लिया था, उसमें मैंने कुछ भी मसाले नहीं डाले थे क्योंकि मुझे दीक्षु को भी खिलाना था। तो यहाँ मैंने चाय चढ़ा दी है और साथ में तेल भी यहाँ पर डाल दिया है कढ़ाई में गर्म होने के लिए। उसके बाद मैं पकोड़े बनाना स्टार्ट कर दूँगी। और आज मैं अलग से बना रही थी, उसकी शेप अलग से दे रही थी। एक तो होता है ऐसे ही आलू काट के बनाओ, आज मैंने उबाल के इसके मुझे बॉल से बनाने थे। चाय चढ़ाने के बाद फिर मैंने यहाँ पकोड़े बनाना स्टार्ट कर दिया था। तो आज मैं इस तरह से बना रही थी बॉल से। फिर मैंने जो बेसन का घोल है इसमें डिप करना था मुझे, तो आज मैं फ़र्स्ट बार बना रही हूँ, ऐसे बनाती रहती हूँ। इस बार तो नहीं बनाए थे, लेकिन पहले बहुत बार बनाए, लेकिन इस तरह से नहीं बनाए मैंने, मैं फ़र्स्ट बार बना रही हूँ। तो फिर तेल यहाँ अच्छे से गर्म हो गया था, मैंने आँच कम कर दी थी। फिर इसमें एक एक कर से मैं डाल रही हूँ। तो अगर कुछ चीज़ें कुकिंग की पहली बार बनाते हैं ना और अच्छी बन जाए तो बहुत अच्छा लगता है। और मैंने ना जब से यूट्यूब चैनल खोला है ना, तब से मैंने बहुत कुछ चीज़ें पहली बार ही बनाई है। कुकिंग मैं पहले भी करती थी, यही था सुबह का खाना, दिन का खाना, रात का खाना, यही कुकिंग होती थी। और कुकिंग करना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। पहले मैं इतना नहीं करती थी, टाइम बहुत होता था, लेकिन ये चीज़ें नहीं करती थी। अब टाइम कम है और करने का वो रहता है ज़्यादा कि मैं ये भी बनाऊँ, ये भी बनाऊँ। तो अब टाइम नहीं है, जब टाइम था तब ये चीज़ें नहीं थी, मतलब यूट्यूब चैनल भी नहीं था। सोचा तो मैंने बहुत पहले था, दो तीन साल से मेरा यूट्यूब चैनल था, लेकिन मैंने वीडियो नहीं डाली थी उस पर। तो इस बार भी मेरा ज़्यादा मतलब सब्सक्राइबर कंप्लीट नहीं हुए हैं, मेरे साल हो गया है। प्लीज़ मुझे सपोर्ट करो, मेरे चैनल को शेयर करो, लाइक करो, कमेंट करो, प्लीज़ मुझे सपोर्ट करो, वीडियो को पूरा वॉच करो। तो यहाँ मैंने चाय भी निकाल दी है, पकोड़े बनकर रेडी हो गया है। तो मैं लेकर जा रही थी सभी के लिए और बहुत अच्छे बने थे। यहाँ मैं अपनी तारीफ़ खुद कर रही हूँ, लेकिन मेरे हस्बैंड को, मेरे बच्चों को भी बहुत पसंद आए थे। वो मैंने नहीं दिखाया था जब वो खा रहे थे, लेकिन बहुत अच्छे बने थे। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें। अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ।